तो गाइस कैसे हैं? एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल Imran Interior Works में। हम लेकर आए हैं आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया एलईडी पैनल का डिज़ाइन, जो कि बहुत ही बढ़िया और लेटेस्ट है बिल्कुल। इसमें हमारा जो वर्क होना है pvc panel का वर्क भी है इसके ऊपर। जो ये हमारा पैनल है बिल्कुल माइका के कलर से बिल्कुल हमने मैच करा रखा है। तो मार्केट से इसको आप किसी भी कलर में ले सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं। इसमें आसानी से सभी कलर मिल जाते हैं। यहाँ सबसे पहले हमने इसकी जो pvc panel है उसकी कटिंग कर ली है। कटिंग अगर आप कटर मशीन से करते हैं तो ज़्यादा फिनिशिंग रहती है इसके अंदर। और यहाँ इसको लगा कर देखा जा रहा है कि किस तरह से इसका बनने के बाद हमारा इस पर खींचने के बाद किस तरह से इसका लुक दिखाई देगा। और इंसुलेशन इसकी जो आपको करनी है वो बहुत ही सही तरीके से करनी है और अच्छी तरीके से इसको फिलअप कर लेना है साइडों से। आगे की तरफ इसमें कोई स्क्रू या कील वगैरह ना लगाएं, क्योंकि ये बहुत ही भद्दा लगेगा, फिर में अच्छा नहीं लगेगा देखने में। साइड से ही जो इसको अच्छी तरह से पूरा कवर कर लेना है। और यहाँ अपना ये कुछ डिज़ाइन ऊपर वाला जो पैनल है तैयार होते हुए, ये हमारा नीचे का जो बॉक्स है एलईडी पैनल के जो नीचे का हमारा काउंटर है वो तैयार है। इसकी माइका अपने आप में एक बहुत ही ज़बरदस्त लुक वुडन कलर की है। साइड से इसका व्यू ये आएगा। और पीछे की तरफ जो हमारी दीवार से टच होने वाला बॉक्स है वहाँ पे हमने लगाई है बबल सीट, ताकि मॉइस्चर से ये बची रहे। और जो अपना पैनल का ऊपर वाला पोर्शन है उस पर पैनल खींच चुके हैं। और जो हमारे साइड में एल प्रोफाइल लगनी है वो भी लगभग तैयार सी है। और ये एल प्रोफाइल लगने के बाद में जो आपको साइड से इसका व्यू दिखाई देगा वो इस तरह से आपको नज़र आएगा। जो आगे वाला हमारा पैनल है उसका बिल्कुल सेम फील आपको साइड में ही इसका नज़र आएगा। जो अपना बोर्ड है, बोर्ड की टक्कर को भी ये पूरा कवर करके चलता है। और ये हमारा जो ऊपर वाला पोर्शन है जिस पर टीवी खींचना है हमारा, वो लगभग तैयार सही हो चुका है। और इसको यहाँ देखा जा रहा है कि किस तरह से इसका आ, सेटिंग करनी है हमें। तो लगभग ये कंप्लीट सही है बेड अपना जो अपना ये टीवी पैनल है। और ये जो हमारा बॉक्स नीचे वाला बॉक्स है, ये हमें हैंडल लेस इसके ड्रॉर और जो पल्ले हैं वो रखने हैं। हैंडल लेस के लिए आपको गोला प्रोफाइल का यूज़ करना है, तो इसको हम अभी दिखाएंगे। अगर आप नए कारपेंटर्स हैं तो आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया वीडियो है। और इसको किस तरह से लगाना है, सबसे पहले इसकी मेज़रमेंट करके अंदर अंदर इसका बॉक्स में ले लेनी है। उसकी कटिंग करके जो हमारी इसकी खांचे जो इसमें निकले हुए हैं, इन खांचों का निशान लगा लेना है। इसमें जो गोला प्रोफाइल है अपनी, उसकी अच्छे से इसकी मेजरमेंट कर लेनी है आपको। जो इसमें खांचा दिया हुआ है नीचे की तरफ, वो पूरा इसमें अंदर बैठ जाना चाहिए। जो हमारे सेल्फ है खड़ा पार्टीशन इसका, उसके फेस होना चाहिए बिल्कुल। कटर की हेल्प से इसको आपको कर लेना है। माइका लगी हुई है इसलिए आपको फिनिशिंग के लिए ज़रूरी है कटर से ही आपको इस काम करें, ताकि माइका में हमारा जो है क्रैक ना आए, माइका टूटे ना। कुछ खांचा इस तरह से आप निकाल लें और इसको चौरसी की हेल्प से आप इसको सफाई कर लें, इसकी फिनिशिंग कर लें। फिनिशिंग होने के बाद में जो इसका व्यू आएगा कुछ इस तरह से आएगा। और इसको जब आप रखेंगे गोला प्रोफाइल को तो ये बिल्कुल इस तरह से फेस हो जाता है पूरा। जो हमारा खड़ा पार्टीशन है उसके बिल्कुल फेस हो गया है।
अगर फेस में है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि पल्ले में ऐंठ वगैरह नहीं आएगा और बढ़िया रहेगा, बिल्कुल फेस इसका लुक ठीक नज़र आएगा आपको बाहर से देखने में। और ये एल पत्ती जो इसके साथ आती हैं वो हमने इसको इंस्टॉल कर लिया है अंदर एल पत्ती को भी, और इसी से ही ये रुकता है। इसके साथ ये स्क्रू भी आते हैं, जो स्क्रू को आपको प्रोफाइल में खींच लेना है, दो स्क्रू, और दो स्क्रू जो आपके बाकी बचे हुए हैं वो अपने को बॉक्स के अंदर खींच लेना है। तो इसको अच्छी तरह से टाइट कर लें ताकि जो है अपना ये प्रोफाइल जो हिले डुले ना और अच्छी तरह से ये टाइट हो जाए, फिक्स हो जाए इसके अंदर। तो इस तरह से आपको इसमें रख देना है और रखने के बाद इसमें ये इस तरह से आपने स्क्रू टाइट कर देना है इसका, और अच्छी तरह से इसका सावधानी से इसको लगाएं ताकि फिनिशिंग इसके अंदर अच्छी रहे, दिखने में ठीक लगेगा ये। और ये अपना जो है लगभग तैयार सही हो चुका है। एल पत्तियाँ लगने के बाद जो हमारा बॉक्स था वो हमने रेडी कर लिया है और इसको हमने जहाँ हमें सेट करना है वहाँ हमने इसको सेट कर लिया है। फास्टनर से इसके नीचे का जो बॉक्स है हमारा ये पूरी तरह से इंस्टॉल हो चुका है और साथ में ही इलेक्ट्रिक काम भी अपना रूम के अंदर चल रहा है। जो सामने वाली हमारी हेडरेस्ट वाली दीवार है बेड की, उस दीवार पे भी रेस्टिक होना था वो कंप्लीट हो चुका है और एक हाथ इसमें पेंट का भी लग चुका है। गिट्टी आप जैसे करते हैं कमरे के अंदर तो डस्ट पेन का यूज़ करें, इससे क्या होता है कि अपनी धूल मिट्टी जो है वो ज़्यादा दीवार पे लगती लगती नहीं है, पेंट जो अपना ख़राब नहीं होता। तो जो इसमें मटेरियल निकलता है वेस्ट वो सारा कुछ इसके ऊपर रुक जाता है। और हमारा जो ऊपर का हमारा एलईडी का जो हमारा फट्टा है ऊपर वाला, ये लगभग कंप्लीट सा है बिल्कुल, इसको इंस्टॉल किया जा रहा है ऊपर की तरफ। नीचे वाला ऑलरेडी हो चुका है। और जो अपनी नीचे वाली जो ड्रॉर या इसकी पल्ले वगैरह हैं, अगर आप गोला प्रोफाइल लगाने जा रहे हैं तो इसको एक बार चला कर देख लें। अपने को जो ग्रुप बनाना होता है या ऊपर नीचे की तरफ अगर कहीं कहीं आपको रंदा लगाना है तो ये आपको एज बैंड टेप लगाने से पहले पहले इसको करना होता है, तो इसमें आपको बहुत ही आसानी रहेगी और काम भी बहुत अच्छा रहेगा आपका। तो इस तरह से आप इसका कुछ आइडिया ले सकते हैं। लगभग हमारी जो दया दराज है वो कंप्लीट हो चुकी है और इसकी साफ़ सफाई की जा रही है। साफ़ सफाई आप अच्छे से कर लें ताकि काम में और ज़्यादा फिनिशिंग रहे। बाद में अगर आप करते हैं तो फेविकोल वगैरह चिपक जाता है, अच्छे से उसकी सफाई भी नहीं हो पाती। ये हमारी जो फाइनल ड्रॉर इसके अंदर लगाई जा रही है बॉक्स के, तो इस तरह से आप इसको खींच सकते हैं नीचे से ही, इसमें हैंडल की ज़रूरत नहीं है। तो हैंडल लेस है, बहुत ही प्यारा लुक है और यहाँ से कुछ आइडिया ले सकते हैं आप अगर आप भी एलईडी पैनल बनाने जा रहे हैं। गाइज़ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको आसानी से मिलती रहें। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए आप बने रहें हमारे चैनल पर, लाते रहते हैं हम इस तरह की वीडियोस लकड़ी के काम से संबंधित। तो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में।